सरकार दोरा खुले में शौच मुक्त कर अवार्ट पाने की दोड में लगे सरपन सचीव से लेकर अधिखारी तक सभी ने अपनी आखे बंद कर शोचाले का निर्मान तो दस्तावेजों में करा दिया लेकिन सवच भारत अभ्यान के दावों की पूल किस तरह खुल रही है लापर भाई इस कदर की एक हिदग्राही के शमशान में भी सवच भारत की तहर शोचाले बनवा कर गजब कर दिखाया ये पूरा मामला कोडिया जिले के विकासकंड भरतपुर की ग्राम घगर का है जहां सवच भारत की तहर शोचाले निर्मान का कारे कराय गया था लेकिन आज भी आदे अदूरे शोचाले बने हुए है जिनके बने भी है उनकी उपयोग के लायक नहीं है आज भी लोगों को खुलने में शौच जाने पर रहा है वही शोचाले निर्मान में लगे हुए मज़़ूरों को उनकी मज़़ूरी तक नहीं मिली उपियोगी तो नहीं है सर यहां का सोचाले है, बहुत खराब कंडिशन में है, और उपियोग नहीं है, आदमी वही पुरान रवए अवही जाता है, अपना बाहर वहार इधर उधर, बाखी लेइटिंग जुग में नहीं जाता है तो सौचाले की स्थिती कैसी है? बहुत खराब कंडिजन है। तो आप लोगों ने सौचाले पर काम किया था? हाँ काम किया था। तो आज तक? नहीं मिला है पैसा। सरपंज क्या कहते हैं? सरपंज कहता है कि मेरे बजट में नहीं है। सरपंज और सचीव ने हिद्गराही का सौचाले उसके पिता के शमशान में बनवा दिया। जो ये सौचाले किसी उप्योग में नहीं है। जबकि यही सौचाले हिद्गराही की घर में बना दिया गया। होता तो उसके उप्योग होता। गामिनों का मानना है कि शोचाला निर्मान में लगे सरपन्स अचीव मनमाने तरीके से काम किये हैं शिकायत करने पर भी अधिकारी ध्यान नहीं देते वहे इस मामले को लेकर जब जनपत पैंचायत के CEO से संपर करना चाहा तो वशास की कारे से बाहर गए हुए है फिलहाल अब देखना है कि अधिकारी मामला सामने आने पर क्या कारिवाही करते है